सो, अभी मेरे हाथ में जो ग्राफिक्स पैड है या, या फिर आप ग्राफिक्स टैबलेट भी कह सकते हो, सो उसका नाम है VEIKK Creator Pop S640, तो जिसको मैंने 2000 के आसपास ख़रीदा है और एक बिगिनर के लिए अच्छा सा बजट टैब है। सो उसको चलो डिटेल में देखते हैं एंड रिकमेंडेशन भी बोलूँगा कि आपको लेना चाहिए या फिर नहीं। सो अगर बॉक्स कंटेंट की बात करें तो आपको कंपनी की तरफ से पेन देखने को मिलेगा जो कि एक बैटरी फ्री पेन है, एक पेन कवर देखने को मिलेगा और उसके साथ साथ दो ओटीजी देखने को मिलेगा, एक माइक्रो का और एक टाइप सी का। और दोस्तों इधर आपको कुछ निब्स वगैरह देखने को मिल जाएगा, अगर पेन का निब्स टूट भी गया तो आप चेंज कर सकते हो। एंड एक आपको पूलर मिल जाएगा जो कि आप निब चेंज करने के टाइम निब को खोल सकते हो यूज़ करके। और यूज़र गाइड देखने को मिलेगा एंड एक आपको टैब देखने को मिलेगा। एंड इस बजट में इस टैब का साइज है सिक्स बाई फोर इंच यानी कि चौबीस इंच स्क्वायर, और ये ज़्यादा बड़ा नहीं है इसलिए कंफर्टेबल थोड़ा कम फील होता है। और दोस्तों इधर आपको यूएसबी टाइप ए देखने को मिल जाएगा, 8192 का प्रेशर देखने को मिलेगा, टेन एम एम का इसका जो पेन का रेंज है वो देखने को मिलेगा, यानी कि टेन एम एम से अगर आप दूर चले जाओगे तो आपका जो पेन और टैब है वो काम नहीं करेगा। एंड अब जब टेन एम एम का गैप मेंटेन करोगे तो तभी जो पेन है वो टैब के ऊपर काम करेगा। और अगर पेन की बात करें तो पेन काफ़ी लाइट वेट पेन है एंड इधर आपको दो हॉट कीज देखने को मिल जाएगा पेन के अंदर। सो आप कस्टमाइज़ कर सकते हो ड्राइवर इंस्टॉल करने के बाद सॉफ्टवेयर में, पीसी में। एंड इधर आपको नीब चेंजेबल नीब मिल जाएगा, सो इसको आप चेंज कर सकते हो, बहुत सारा आता है कंपनी के तरफ से एंड काफ़ी हल्का फुल्का है एंड नॉन बैटरी पे चलता है, यानी कि बैटरी वगैरह नहीं लगेगा। सो आ चुका हूँ मैं मेरे पीसी पे और आप इधर देख सकते हो जो वेक पेन टैबलेट का ड्राइवर है, सो मैंने उसको ओपन कर दिया इंस्टॉल करने के बाद। सो अभी मैं यूज़ करूँगा, ऑलरेडी मैंने अटैच कर दिया है टैबलेट को एंड पेन का प्रेशर चेक करूँगा जो कि इधर आएगा। सो देखो मैं प्रेस कर रहा हूँ और जितना ज़्यादा प्रेस करूँगा उतना ज़्यादा प्रेशर बढ़ेगा और जितना कम लाइट वेट इतना घटेगा। सो इधर आप सेंसिटिविटी चेंज कर सकते हो, आपके जो कंफर्टेबल सेंसिटिविटी होगा आपके हिसाब से उसको आप ट्राई करना। और मैंने जो इधर हॉट कीज़ बताया पेन में जो है फर्स्ट एंड सेकंड की, सो इधर मैंने एक पेन और इरेजर का जो शॉर्टकट की होता है उसको मैंने सेलेक्ट करके रखा है एक नंबर पे और दो नंबर पे मैंने राइट क्लिक को सेव करके रखा है क्योंकि मैं क्रीटा यूज़ करता हूँ एंड उधर साइज वगैरह पिक्सल वगैरह चेंज करने में हेल्प होता है। सो मैपिंग में आप देख सकते हो जो टैबलेट का साइज है, सो ये आपके डिस्प्ले के हिसाब से ऑटोमेटिक सेट हो जाएगा कि आपका डिस्प्ले जितना भी बड़ा हो वो अपने हिसाब से इधर पिक्सल में डिवाइड कर देगा। और इधर आपको दो और ऑप्शन मिल जाएगा, एक है राइट हैंड मोड एंड एक है लेफ्ट हैंड मोड। और इधर विंडोज़ इंक फंक्शन है, सो इसको आप इनेबल करके रख सकते हो क्योंकि बहुत जगह पे ये अवेलेबल है और उधर प्रेशर काम करता है, जो पेन का प्रेशर है काम करता है। मैं आपको दिखाऊंगा क्रीटा में। और एफ गेम मोड यानी कि आप फ्री मोड में इसको यूज़ कर सकते हो। अभी मैं ऊपर के साइड जाऊंगा तो माउस का कर्सर जो है वो भी ऊपर के साइड चला जाएगा, लेकिन अगर मैंने एफपीएस मोड ऑन कर दिया तो मैं जिस साइड में भी जाऊंगा टैब का, माउस का कर्सर नहीं हिलेगा, वो जिधर था उधर से मैं फिर से उसको ले जा सकता हूँ। सो दोस्तों अगर फंक्शन की बात करें तो फंक्शन में इस डिवाइस में ज़्यादा कुछ अवेलेबल नहीं है, शॉर्ट की वगैरह, क्योंकि शॉर्टकट की जो है वो बड़े-बड़े डिवाइस में है और जो कॉस्टली है। सो इधर इतना ही फंक्शन मिलेगा। लेकिन ये वाला जो टैबलेट है, ग्राफिक्स टैबलेट है, एंड्रॉयड, आईओएस सब कुछ सपोर्ट करता है, लेकिन विंडोज़ में सबसे बढ़िया सपोर्ट करता है क्योंकि इधर ड्राइवर अवेलेबल है। तो दोस्तों आप इधर देख सकते हो मैं क्रीटा पे आ चुका हूँ। क्रीटा एक ओपन सोर्स फ्री सॉफ्टवेयर है एनिमेटर्स के लिए, जो कि काफ़ी बढ़िया सॉफ्टवेयर है। तो इधर आप देख सकते हो ऊपर के साइड में आपको एक प्रेशर का जो ऑप्शन है वो मिल जाएगा। अगर ये ऑफ रहेगा तो आप जिधर भी यूज़ करोगे बोल्ड आएगा, जो पेंट का ब्रश है वो बोल्ड ही आएगा। और इधर अगर आप इसको ऑन कर दोगे तो आप अगर इसको हल्का प्रेस करोगे पेन को तो हल्का जो है वो काम करेगा, और अगर आप डीप प्रेस करोगे तो डीप आएगा। यानी कि आप आपके हाथ के प्रेशर के अनुसार इसका जो बोल्ड और लाइट वर्जन है पेंटिंग का, सो उसको चेंज कर सकते हो। सो ब्रश आपके प्रेशर में बहुत अच्छा काम करता है। So in short pressure sensitivity जो है इसका, ये वाला टैबलेट का, वो काफ़ी अच्छा है।
और दोस्तों अगर रिकमेंडेशन की बात करें तो अगर आपके पास बहुत ज़्यादा बजट कम है तो आप इसको ले सकते हो, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, उधर से आप बाई कर सकते हो। एक अच्छा सा टैबलेट है और ब्रांड भी अच्छा है। और अगर आपके पास बजट ज़्यादा है या फिर आप इंक्रीज़ कर सकते हो तो आप थोड़ा सा बड़ा टैब ले लो, क्योंकि आपको लॉन्ग टर्म में बहुत बेनिफिट देखने को मिलेगा एंड थोड़ा सा कंफर्टेबल होगा, हाथ वगैरह नहीं दुखेगा। सो दोस्तों मेरा रिकमेंडेशन यही है, बजट ज़्यादा है तो थोड़ा सा बड़ा ले लो, वरना ये वाला टैब परफेक्ट रहेगा आपके बजट में। सो अगर वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक करना एंड प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दो। सो मिलते हैं एक न्यू वीडियो न्यू टॉपिक के साथ, तब तक के लिए टाटा।